नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बहुत बड़ी News आ रही है अलीगढ़ जेल से। Hathras के अपराधी संदीप बेहोश होकर जेल में गिर गया। कैसे हुआ ये सब घटना, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। इससे पहले आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE करना मत भूलना, बेल की घंटी जरूर बजा देना दोस्तों। और एक LIKE तो बनता है, जिस तरह से हम लोग मेहनत कर रहे हैं उसको सफल बनाने के लिए आप एक LIKE ज़रूर कर दें, ताकि और नए नए वीडियो मैं ला सकूं और जो मतलब समाज है उसको जागृत कर सकूं कि वो लोग चारों अपराधी को सज़ा मिलनी ही चाहिए अंतों अंत तक। दोस्तों ये सारा मामला हुआ अलीगढ़ जेल में। अलीगढ़ जेल में जैसा कि आप लोग को पता है कि बहुत सारे कैदी रहते हैं, बहुत सारी कैदी का अलग-अलग बैरक बनाया गया है। वहीं पे संदीप, रामू, लवकुश, रवि उन सभी को अलग-अलग शिफ्ट किया गया है जेल में, यानी कि अब अलग-अलग बैरक में रहते हैं। लेकिन संदीप जो कि बहुत ही शातिर समझता है खुद अपने आप को, एक बार फिर वो हरकत कर चुका था लड़ाई करने का, जिससे थोड़ी सी चोट आई थी और उसको हॉस्पिटल में इलाज कर, किया गया था। लेकिन अभी जो है वो बेहोश होकर गिर पड़ा, क्योंकि वो अपना सर जो होता है जेल में फोड़ने लगा, अपना माथा पटकने लगा। उसे लगा कि किसी भी तरह से जेल से बाहर निकला जाए, आ, मतलब कह सकते हैं कि एक इलाज के बहाने से उसको 10 दिन का राहत मिला जाए। तो इस तरह से ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है, क्योंकि मैं बता दूं आपको कि जेल प्रशासन में, जेल में भी डॉक्टर होते हैं, वहाँ पे उसका इलाज चल रहा है और वो ठीक है अभी, कोई भी ये मतलब कोई भी कह सकते हैं कि गंभीर मामला नहीं है। तो दोस्तों बड़ी Breaking News यही है कि संदीप कोशिश किया था खुद को अपने आप को चोट पहुंचाने की, लेकिन चोट तो पहुंचाया, लेकिन वो अपने जो कह सकते हैं मंसूबे में कामयाब नहीं रहा। तो बड़ी Breaking News यही है। तो दोस्तों ऐसा आपको कुछ ना कुछ सुनने को मिलेगा जब तक कि कोई सज़ा का ऐलान नहीं हो जाता, जब तक कि कोई रिजल्ट नहीं आ जाता। इस तरह के आपको सुनने को मिलेगा कि अपराधी इस तरह के हथकंडा अपना रहे हैं, उस तरह के हथकंडा अपना रहे हैं। वो लोग कोशिश करेंगे हर तरह से कुछ ना कुछ करने का, लेकिन देखना यह है कि प्रशासन कितनी जल्दी कार्रवाई करती है, प्रशासन कितनी जल्दी नतीजे पर पहुंचती है, ये बहुत ही ज़रूरी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगली सुनवाई जो है ग्यारह तारीख को होने वाली है फरवरी में, तो देखते हैं क्या होगा कि आज तो सात तारीख हो गई और चार दिन बाद देखा जाए कि क्या सुनवाई होती है। तो दोस्तों बड़ी Breaking News यही है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो एक LIKE कर देना। साथ ही आप मेरे चैनल पर अगर नए हो तो SUBSCRIBE करना मत भूलना, बेल की घंटी जरूर बजा देना ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और आपने अभी तक अगर कोई मिस किया है तो जा करके आप Hathras Case के प्लेलिस्ट में जा करके आप हर एक वीडियो देख सकते हो। तो दोस्तों तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।